हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत। क्षमा चाहूँगा, थोड़ा इंटरनेट इशू हो गया था, इसी वजह से क्लास इंटरप्ट हो गई थी। हाँ, तो शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो को। वीडियो में हमने Anita Desai के novel Cry the Peacock से बीस क्वेश्चन लिए हैं और इन बीस क्वेश्चंस को हम इस वीडियो में सोल्व करने वाले हैं। और जो पहला पार्ट है उसमें से ये टोटल बीस क्वेश्चंस लिए गए हैं और इस फर्स्ट पार्ट में से हमने लिए हैं, तो फर्स्ट पार्ट का ही हम डिस्कशन करेंगे और साथ ही साथ मैं और वापस से मैंने ये क्लास अपलोड की है, तो लाइव चल रहा है। कोई भी कमेंट में अपना क्वेश्चन है वो पुट कर सकता है और कमेंट में साथ ही साथ आपके देख रहा हूँ। तो सबसे पहले हम बात करें कि ये Cry the Peacock novel है, ये Anita Desai द्वारा लिखा गया था। इसके कुल तीन पार्ट्स हैं। पहला पार्ट जिसमें एक चैप्टर है और दूसरा पार्ट है उसमें कुल सेवन चैप्टर है और तीसरा पार्ट है उसमें एक चैप्टर है। तो तीनों पार्ट का एनालिसिस हम धीरे धीरे करके पूरा नॉवल का हम एनालिसिस करने करेंगे इस चैनल पर। और इस वीडियो में हम केवल जो पहला पार्ट है उसमें से ही हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो पहले पार्ट में हमने कुल बीस क्वेश्चन लिए हैं, तो बीस क्वेश्चन को हम यहाँ सोल्व करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। For which novel did Anita Desai was awarded Sahitya Akademi award in nineteen seventy eight? और उन्नीस सौ अठहत्तर में Anita Desai को आ, किस वर्क के लिए या किस नॉवल के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड है वो दिया गया था? तो Anita Desai को उन्नीस सौ अठहत्तर में fire on the mountain, cry the peacock या फास्टिंग फीस्टिंग या वॉइसेस इन the city किसके लिए दिया गया था? तो इनमें से जो ऑप्शन नंबर ए है वो करेक्ट है। तो फायर ऑन द माउंटेन के लिए Anita Desai को उन्नीस सौ अठहत्तर में साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया था। उन्नीस सौ अठहत्तर में Anita Desai को साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया था फायर ऑन द माउंटेन के लिए। और Cry the Peacock की बात करें तो Cry the Peacock इनका फर्स्ट वर्क था जो उन्नीस सौ तिरसठ में लिखा था। और उसके बाद है फास्टिंग फीस्टिंग और voices in the city. Fasting feasting ये बुकर प्राइज के लिए सेलेक्ट हुई थी नाइनटीन नाइन्टी नाइन में।
इसके साथ साथ हम Anita Desai का थोड़ा जीवन परिचय है वो भी जान लें। तो Anita Desai का जन्म 24 जून और Anita Desai को किस रूप में जाना जाता है? इनको the mother of the new या फिर साइकोलॉजिकल नोवेल इन इंडिया, इस रूप में, इस नाम से इनको जाना जाता है। और इसके बाद है question number second, first work of Anita Desai. Anita Desai का पहला वर्क था वो कौन सा था? तो पहला वर्क कौन सा था? पहला वर्क है Cry the peacock, the fire on the mountain, fasting feasting या वॉइसेज इन द सिटी। तो इनका जो पहला वर्क है वो है Cry the Peacock, जिसको इन्होंने उन्नीस सौ तिरसठ में लिखा था ना। कब लिखा था? उन्नीस सौ तिरसठ में इनका। तो Anita Desai के जो नॉवल है उनको बुकर प्राइज़ के लिए भी शॉर्टलिस्ट किया गया था। तो इसमें से कौन सा है जो बुकर प्राइज़ के लिए शॉर्टलिस्ट नहीं हुआ था? कुल इसके तीन वर्क थे जिनको बुकर प्राइज़ के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। Clear light of the day of day, in custody, fasting feasting या Cry The Peacock. तो इसमें Cry The Peacock है, इसको बुकर प्राइज़ के लिए सिलेक्ट नहीं किया गया था। <clears throat> बाकी जो तीन वर्क है इसके, इनको बुकर प्राइज़ के लिए सेलेक्ट किया गया था, clear light of day, in custody, fasting feasting. तो क्लियर लाइट ऑफ डे ये है उन्नीस सौ अस्सी में, और इन कस्टडी उन्नीस सौ चौरासी में, और फास्टिंग फीस्टिंग है उन्नीस सौ निन्यानवे में। इन तीनों सालों में इन तीनों को बुकर प्राइज़ के लिए सेलेक्ट किया गया था, शॉर्टलिस्ट किया गया था। अगला क्वेश्चन है inheritance of loss was written by. ये जो वर्क है इनहेरिटेंस ऑफ लॉस, ये किसके द्वारा लिखा गया था? Anita Desai, Kiran Desai, D N Majumdar या अश्विन देसाई। तो इसमें जो दूसरा ऑप्शन है किरण देसाई, ये inheritance of loss Kiran Desai द्वारा लिखा गया था। किरण देसाई Anita Desai की बेटी थी और इसको मेन बुकर प्राइज़ के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। अनीता किरण देसाई का जो वर्क है इनहेरिटेंस ऑफ लॉस, इसको शॉर्टलिस्ट किया गया था मेन बुकर प्राइज़ के लिए। <clears throat> इसके बाद है अगला क्वेश्चन है which prize was not awarded to Anita Desai. इनमें से कौन सा अवार्ड है जो Anita Desai को नहीं दिया गया था? और <clears throat> नीलगन प्राइज और साहित्य अकादमी फेलोशिप अवार्ड, पद्म भूषण या पद्म विभूषण। तो इसका राइट आंसर है पद्म विभूषण से इनको नहीं नवाजा गया था और इनको बाकी प्राइज दिए गए थे। इसके बाद है in the novel Cry the peacock finds, जो finds herself, finds herself का मतलब है जो माया है वो खुद को कैसा महसूस करती है, होपफुल, करेजियस या हेल्पलेस एंड अलोन और नर्वस। तो इसका राइट आंसर है होपलेस एंड अलोन फील करती है वो माया, क्योंकि जो गौतम है उसको जितना चाहिए उतना प्यार नहीं दे पाता है जितना वो सोचती है, तो वो <clears throat> खुद को क्या महसूस करती है? हेल्पलेस एंड अलोन महसूस करती है। ये सी इसका आंसर राइट है। इसके बाद है under which tree Toto's body lay rotting, और किस पेड़ के नीचे टोटो। इसके बाद है who drew the eyes of dead body down, जो डेड बॉडी थी किसकी, टोटो की, उसकी आईज है उस उनको ड्रू डाउन किसने किया था? ड्रू डाउन का मतलब है आंखें एकदम फटी फटी रह गई थी, खुली रह गई थी, उनको बंद किसने किया था? तो ऑकवर्ड लग रही थी, तो इसलिए उसको उनको ड्रू डाउन किसने किया था? द गार्डनर ने किया था, या द स्केवेंजर ने किया था, और द स्वीपर ने किया था, या गौतमा ने किया था? तो इसका राइट आंसर होगा ए, गार्डनर ने किया था। गार्डनर वहाँ आया था, उसने उसकी आंखों को ड्रू डाउन किया था। इसके बाद है whom did Maya beg to bury the dead dog, और माया ने किससे रिक्वेस्ट की थी कि जो डेड डॉग है इसको बरी कर दिया जाए, बरी मतलब इसको दफना दिया जाए। तो इसका राइट आंसर होगा द गार्डनर, गौतम, स्वीपर या फिर स्केवेंजर। किसको बोला था? तो उसने बोला था गार्डनर को बोला था। तो गार्डनर ने इस पे जवाब दिया था कि जो स्वीपर आएगा तो स्वीपर करेगा ये काम। तो माया ने तो गार्डनर को ही बोला था। अगला क्वेश्चन है the sweeper, the sweeper will do it, the sweeper will do it, इस काम को स्वीपर करेगा। Who said this, ये बात किसने कही थी? तो ये बात कही थी the sweeper, the gardener, the scavenger या गौतमा। तो ये बात कही थी गार्डनर ने, क्योंकि जो माया है उसने कहा था कि इसको बरी मतलब गाड़ दो, दफना दो। किसको कहा था माया ने? माया ने द गार्डनर को कहा था, और ये बात गार्डनर ने कही थी कि यह काम स्वीपर का है तो ये स्वीपर करेगा। तो इसका राइट आंसर है बी। तो गार्डनर ने ये बात कही थी। इसके बाद है by seeing this evil glint of blue bottle Maya became. देखो by seeing the evil glint of blue bottle, blue bottle होती है एक मक्खी होती है ब्लू कलर की जो गंदगी पर, गंदी मतलब चीज़ों पर बैठती है, और उनके जो झुंड है उसको देखते ही वो मतलब जब कुत्ता मरा था तो उसको सड़न हुई तो उस पर मक्खियाँ आने लगी, तो उन मक्खियों के झुंड को देखते ही माया क्या हो गई, माया के मन में ऐसा हो गया कि वो हिस्ट्रिकल हो गई। क्या हो गई? हैप्पी, खुश थोड़ी होगी, हिस्ट्रिकल हुई, होपफुल भी नहीं है, जुबिलेंट भी नहीं है। होपफुल और जुबिलेंट, हैप्पी, ये तीन ही पॉजिटिव मीनिंग है। लेकिन वो हिस्ट्रिकल होगी तो उन्माद मतलब पीछे की यादों में खो गई थी, मतलब <clears throat> बहुत ज़्यादा वो दुखी हो चुकी थी। तो इसका राइट आंसर है हिस्ट्रिकल। इसके बाद है who was sent to keep Maya into the house. अब जब वो बाहर बैठी बैठी दुखी हो रही थी तो उसको अंदर ले जाने के लिए किसको भेजा गया, किसको बोला गया? स्वीपर की वाइफ को बोला गया, गार्डनर की वाइफ को बोला गया, गौतम की मदर को बोला गया, माया की मदर को बोला गया। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है बी, गार्डनर की वाइफ को बोला गया था कि इसको अंदर ले जाओ और अंदर ले जाके इसको चुप वुप कराओ, पानी वानी पिलाओ। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है?
What was the colour of the dog Toto. तो टोटो जो उसका डॉग था उसका क्या कलर था? जो टोटो डॉग था वो ब्लैक, ब्राउन, ग्रे या वाइट। तो इसका राइट आंसर है वाइट कलर का था। टोटो डॉग किस कलर का था? वाइट कलर का था। माया का जो कुत्ता था टोटो, और जिसके लिए वो बहुत, इसको वो बहुत प्यार करती थी, वो उसकी डेथ हो गई थी। उसके बाद वो बहुत दुखी रहने लगी। इसके बाद है what is the right title of Anita Desai's novel about the married life of Maya and Gautam. ये क्वेश्चन है माया और गौतम की जो मैरिड लाइफ है उसके बारे में Anita Desai द्वारा लिखा गया नोवेल है, उसका करेक्ट टाइटल क्या है? टाइटल में आप गलती कर सकते हैं तो आपको करेक्ट टाइटल भी याद होना चाहिए। तो चारों ऑप्शंस में से जो सी है, सी ऑप्शन है Cry the Peacock, ये करेक्ट ऑप्शन है। तो Cry जो पहला वर्ड है Cry, इसके बाद आपको कोमा लगा हुआ मिलेगा, उसके बाद The Peacock लिखा होगा, Cry the Peacock. सी जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, कभी कभी एग्जाम में आ जाती है और हम इन चीज़ों को गौर नहीं करते हैं, तो ये फिर हम हाँ कंफ्यूज होते हैं। इसके बाद है question number fifteen, on coming home Gautama telephone. और गौतम ने घर आते ही किसको फ़ोन किया था? गौतम ने घर आते ही पुलिस स्टेशन को किया था, his brother को किया था, his office को किया था, या पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट को किया था। उसने पीडब्ल्यूडी को कॉल किया था, public works department, PWD public works department को कॉल किया था। इसके बाद है Maya did not lift her face from the cushion because. अब माया रो रही थी, उसने अपना कुशन तकिए या गद्दे से मुंह क्यों नहीं उठाया? क्योंकि she feared of the stench of flesh, उसको उस लाश की बदबू आ रही थी। She was shying, उसको शर्म आ रही थी। She had headache, उसका सिर दर्द कर रहा था। या she wanted her dog back, या उसको अपना कुत्ता वापस चाहिए था। तो इसका option number one is the correct answer, she feared of the stench of flesh, उसको उस जो <clears throat> लाश है, जो बॉडी थी, उसकी बदबू आ रही थी, तो उसकी वजह से उसने सिर को ऊपर नहीं उठाया, उसने तकिए पे या फिर जो गद्दा है उस पे मुंह अपना छिपा रखा था। The bougainvillea flowers were of, जो बोगेनविलिया फ्लावर्स है वो किस कलर के थे? और जो बोगेनविलिया फ्लावर्स है ये किस कलर के थे? रेड, ब्लू, ग्रीन या पर्पल। तो बोगेनविलिया जो फ्लावर है वो पर्पल कलर के थे, पर्पल बैंगनी रंग के थे। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर एटीन, अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है और थी ये माया के लिए लाइन है और ये लाइन गौतम ने कही थी। गौतम ने किसको कही थी? आ, माया को कही थी। और इस लाइन के बाद में उसने ये भी बोला था कि you need a cup of tea, you need a cup of tea. और इसके बाद है अगला क्वेश्चन है question number nineteen, the part first ends with. जो पहला पार्ट है वो किसके साथ ख़त्म होता है, किस लाइन के साथ ख़त्म होता है?
She began to cry again, she began cry, she began again to cry. और उसके बाद है you need a cup of tea, not knowing where to run next, और what the what he had done. तो इसका राइट आंसर है she began again to cry. तो वो वापस से क्या करने लगी थी, रोने लगी थी। और इसके बाद जो नाइन ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, who is the image of attachment in image कौन है, मतलब ज़्यादा लगाव किसके साथ है उसका, आ, वो किसका प्यार चाहती है। तो इसमें है आ, इसका राइट आंसर है गौतम का। माया है जो गौतम के प्यार के लिए तरसती है और बी नंबर इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये पार्ट अच्छा अपलोड करने वाला हूँ। साथ ही साथ सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड के इंग्लिश के है वो।